तो गाइस कैसे आप लोगा जम बात करेंगे आई टेल के ए 48 फोन के बारे में अपने टॉपिक करना जाए इसके अपने फोन में वाइपाई के गाइस कनेक्टेट प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे मैं आपको अच्किस वीडियो में बताऊंगा तो चलिए कि जानने से पहले वीडियो को लाइक करके चलो स्क्राइब कर लिचिया अब बहुत अपने फोन की सैटिंग में और बात करते हैं टॉपिक के बारे में कि आपको अपने फोन में कैसे वाइपाई के प्रॉब्लम ठीक कर पाएंगे सबसे पहले आपको देखे सैटिंग कॉन करना है यहां पर अपको देखे वाइपाई को उफ्शन मिलेगा पर यहां से आप अपने फोन में गाईज वाइपाई की प्रॉब्लम ठीक नई कर पाएंगे इसके लिए आपको अपने फोन में बैक करना है यहां पर आपको देखे रिशेट फोन को आप्शन में अप इस पर क्लिक करेंगे फिर आपको यहां पे दे के reset wi-fi setting option मिलेगा, आप इसकी गाईज setting को automatically reset कर पाएंगे, आप इसपे click करेंगे, then आपको यहां पे दे के reset setting option मिलेगा, आप इसपे जैसे click करेंगे, तब के phone के setting तियो reset हो जाएगी, then आप उसके बाद अपने phone में się wi-fi चे से connect करके चला पाएंगे and guys मैं मिलता हूँ आप से नेस्ट वीडियो में नए टॉफिक साथ तब तक लेओ भाए